हमास इसराइल जंग से जुड़ी एक और बड़ी खबर आ रही है और हमास के आतंकियों के द्वारा अगवा किये गए नागरिकों को छुड़ाने के लिए अमेरिकी स्पेशल फोर्स रेस्क्यू के लिए तयार है अमेरिका के एक हुखार कमांडो गाज़ा में स्पेशल उप्रेशन को अंजान देने के लिए तयार हैं आपको बता दें कि हमास के आतंकियों ने कई अमेरिकी नागरिकों को भी बंतग बना कर रखा है जिने छुडाने के लिए अमारिके स्पेशल फोर्स के कमांडों इसराइली फोर्स के साथ जॉइंट आपरेशन करने वाले हैं तो देखे जिस तरीके से अमारिके और इसराइल दोनों एक साथ आता हुआ नजर आ रहा था तो उसकी एक तस्वीर जो है वो यहां पर सामने आएगी क्योंकि अमारिका और अजराइल मिलकर एक आपरेशन को अंजाम देगा जिसके अंदर हमास ने जिन लोगों कुबंदक बनाया हुआ है उनको छुडाने की कवायत की जाएगी और आपरेशन को अंजाम दिया जाएगा जिसके अंदर अमारिका के कई खुखार सैनिक भी शामल है अमेरिका ने उन फौज़ी को जगा दी है जोकि खुखार हैं और काफी तेसराट हैं उनको हमास से लड़ने के लिए जगा दी जाएगी तो देखे लगतार जिस तरीके से कहा जा रहा था कि हमास से लड़ने के लिए इसराइल और पाकस्तान एक होता हुआ दिखाए देगा तो वही हो रहा है हमास इसराइल चंग से जोड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रहा है कि हमास के आतंकियों ने जिन लोगों को अगवा किया है उन नागरिकों को छुड़ाने के लिए अमेरिका स्पेशल फोर्स रेस्क्यू के लिए तयार कर रहा है अमेरिका के एक खुकार कमान्डो, गाज़ा से स्पेशल उपरेशन को अँजام देने के लिए तयार है आपको बता दें कि हमास के आतंकियों ने कई अमेरिकी नागरिकों को भी बंदग बना कर रखा है जिनने चुड़ाने के लिए अमेरिका स्पेशल पोर्स की कमांडू इसराइली फोर्स के साथ चॉइंट आपरेशन करने वाले हैं